Theory of cultural determinism and cultural relativism, इन दोनों टर्म्स को भी मैं एक्सप्लेन करती हूँ। Determinism ये होता है क्या चीज़ें डिटर्मिन करती हैं किसी फिनोमिनन को, किसी हैपनिंग को। फॉर एग्ज़ाम्पल, बारिश काफ़ी हद तक डिटर्मिन करती है कि फसल कैसे उगेगी। बच्चे की अच्छी खुराक देना बहुत डिटर्मिन करता है कि उसकी बॉडी कितनी हेल्दी होगी, उसका कद कितना लंबा होगा, उसके मसल कितने मजबूत होंगे। आपकी एक्सरसाइज डिटर्मिन करती है कि आपकी फ़ैट कितनी रिड्यूस होगी और आप कितने फिट होंगे। सो देर एनवायरमेंटल चीज़ें डिटर्मिन कर रही हैं, इंडिविजुअल कर रही हैं, जो अंदर डाल रहे हैं वो कर रहे हैं, जो आप सोचते हैं वो डिटर्मिन करता है कि आप कितने खुश रहेंगे, और जो आप आगे भेजते हैं वो डिटर्मिन करता है कि जब आप जाएंगे इस दुनिया से तो आपको आगे क्या मिलेगा। So theory of cultural determinism, अगर डिटर्मिनिज्म समझ आ गया है तो let's look at the theory of cultural determinism. Cultural determinism एक पोजीशन है कि आइडियाज़, उनके मतलब, हमारे बिलीफ्स और वैल्यूज़ सीखी जाती हैं। हम एक सोसाइटी के मेंबर होते हैं, हम उसके अंदर ये चीज़ें सीखते हैं, अकायद भी और वैल्यूज़ भी, ट्रेडिशंस भी, इकदार भी। और फिर क्योंकि हम सोसाइटी के मेंबर हैं और वो चीज़ें सीख रहे हैं, इससे हमारी एक नेचर बनती जाती है। जो कुछ हम सीखते हैं वही हम बनते हैं। People are what they learn. इसका जो ऑप्टिमिस्टिक यानी ज़रा पुरउम्मीद वर्जन है वो ये है कि कल्चरल डिटर्मिनिज्म कोई लिमिट नहीं लगाता कि आपकी एबिलिटी है, दुनिया आपके लिए पूरी खुली है, आप अपनी एबिलिटी के मुताबिक जो चाहें कर सकते हैं। ये ये भी कहता है कि इंसान की जो नेचर है वो मैलिएबल है, उसको शेप किया जा सकता है। कभी आपने प्लेडो देखा जिससे बच्चे या कुम्हार मिट्टी से बनाता है चीज़ें, किसी भी शेप में बना लें, घड़ा बना लें या सुराही बना लें या प्याला बना लें, देखें कितनी डिफरेंट शेप्स हैं। ह्यूमन नेचर is malleable, इसको ढाला जा सकता है। इसलिए ह्यूमन बीइंग कोई भी लाइफ चूज़ कर सकते हैं जो भी वो प्रेफर करें। ये डिटर्मिनिज्म का एक अच्छी साइड है। अब इसकी एक ज़रा पेसिमिस्टिक साइड भी है जो इतनी पुरउम्मीद नहीं है। और पेसिमिस्टिक साइड, ज़रा कनूती साइड जो है वो ये कहती है कि जो कुछ कंडीशनिंग हो जाती है बस आप वो बन जाते हैं, बदल ही नहीं सकते। आपको किसी ने जैसा बना दिया, बचपन से जैसी ज़िंदगी गुजरी, जो कुछ आपके इर्द गिर्द हो रहा था, ये व्यू आपको ना सिर्फ टीवी ड्रामों में, नॉवेल्स में, लिटरेचर में, बल्कि जो गुफ्तगू लोग करते हैं उसमें भी नज़र आएगा। ऐसा हुआ था ना, ये इसलिए इस तरह हो गया है। That's the pessimistic view.
कि कोई कंट्रोल नहीं है, जैसा बन गए हैं, हमारी कंडीशनिंग हो गई है, हमारी आदत हो गई है। Human beings are passive creatures and they do whatever their culture tells them. That's the pessimistic view. Different cultural groups think, feel and act differently, and there are no scientific standards for considering one group better than another. फ़र्क होते हैं तो कोई कल्चर किसी कल्चर से बेहतर नहीं है। ये बात बहुत याद रखने वाली होती है। आज की दुनिया में किसी कल्चर की भी अच्छी चीज़ कोई भी आ, सीख लेता है। That is also something that we are noticing. I will come back to that point in the end. Culture के जो डिफरेंसेस हैं उनको स्टडी करना ग्रुप्स और सोसाइटीज़ में एक और पोजीशन है, which is called cultural relativism. ना कोई हतमी तौर पे अच्छा है, ना कोई हतमी तौर पे बुरा है, इट्स ऑल रिलेटिव। ये सब एक दूसरे के मुकाबले में जो है वो रिलेटेड हैं और रिलेटिव हैं। अगर कोई बहुत लंबा है तो उसके मुकाबले में इतना लंबा भी छोटा लगेगा, और अगर कोई बहुत छोटा है तो उसके मुकाबले में इतना ऊंचा भी लगेगा। It's all relevant, it's all related to each other, it's all related to this theory of cultural relativism. इसका ये मतलब है कि नॉर्मल कोई चीज़ नहीं है कि मैं इस तरह नॉर्मल हूँ, ना मेरी सोसाइटी में कोई चीज़ को हम कह सकते हैं कि नॉर्मल है, क्योंकि relative to something else it may be very abnormal, but relative to something else it's your normal, that is their normal. So जब हम ग्रुप्स और सोसाइटीज़ के साथ इंटरेक्ट करते हैं जो हमसे फ़र्क हों, तो फिर हमें कुछ जजमेंट आ जाती है कि ये कैसे हैं और मैं कैसा हूँ। So nature of cultural differences जो हैं सोसाइटीज़ के बीच में, उनकी जड़ें क्या थी, उनका बैकग्राउंड क्या था, और जो कुछ वो कर रहे हैं उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, इनको समझना चाहिए इससे पहले कि हम जजमेंट करें, रिजेक्ट करें और कोई एक्शन करें। मैं आपको एक एग्जांपल दे रही थी कि किसी कल्चर में कोई अच्छी चीज़ हो तो वो एक्सेप्ट की जाती है दूसरे कल्चर में। अभी रिसेंटली कॉप ट्वेंटी सेवन पे और फुटबॉल का जो वर्ल्ड कप हुआ है उसमें कुछ वेस्टर्न लोगों ने ओपनली मीडिया में कहा है कि मुसलमान अपनी तहारत के लिए एक तरीका इस्तेमाल करते हैं जो कि नॉन मुस्लिम या वेस्टर्न कल्चर में राइज नहीं है। वो पानी का इस्तेमाल करते हैं, सो वॉश योरसेल्फ। और उस पर सोशल मीडिया में इतने जोक्स चल रहे हैं कि इनको सदियों बाद होश आया कि अपने आप को धोना भी कोई चीज़ होती है। It's a good thing if you learn from other cultures.